हेलो फ्रेंड्स, जय श्री कृष्णा, जय माता दी, जय श्री श्याम। तो कैसे हो दोस्तों आप सभी? आशा करूंगी आप सभी बहुत अच्छे होंगे। आज की वीडियो में बात करेंगे आपके मन में आप सोच लीजिए कोई भी एक मन्नत, देखते हैं वो पूरी होती है यार। आज का बहुत अच्छा टॉपिक है, बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है। आज कोई भी एक मन्नत जो भी आप अभी मांगेंगे वीडियो के दौरान लाइव आपको पता चलेगा कि वो पूरी हो रही है या नहीं हो रही है। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। बहुत ही खास और महत्वपूर्ण वीडियो है, प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, साथ ही वीडियो को शेयर करना ना भूलें। तो शुरुआत करते हैं दोस्तों बिना किसी देरी के, हर हर महादेव का नाम लेकर देख लेते हैं क्या कह रहे हैं कमेंट सेक्शन में। आखिर आ, पता चल ही जाएगा हमें किस किस की कौन कौन सी मुराद पूरी होने वाली। जो भी इच्छा है आपके कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा। हम ईश्वर से प्रे करेंगे कि आपकी इच्छा बहुत जल्द पूरी।
स्क्रीन पर आपको दो नंबर्स दिखाई देंगे, बहुत ध्यान से देखिएगा। फाइव फोर फर्स्ट और सेकंड नाइन फोर, इन दोनों में से कोई भी एक नंबर जो आपको अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा आप उसे चूज़ कर लें।
आपको अच्छा लगे, पसंद आए, जल्दी से उसे चूज़ कर लीजिए। उसके बाद हम देखेंगे कि क्या लिखा है आपकी किस्मत में और आखिर क्या कह रहे हैं Tarot कार्ड्स और आखिर यूनिवर्स की तरफ से आपके लिए क्या संकेत है। तो चलिए समझ लेते हैं। बहुत ही खास और बहुत ही महत्वपूर्ण और बहुत ही स्पेशल वीडियो है, स्पेशल वीडियो जो कि आपके लिए बनाई गई है। फर्स्ट नंबर जिन्होंने भी चूज़ करा है सबसे पहले उनके लिए देख लेते हैं। जिन्होंने भी पहला नंबर चूज़ करा है, आ, सबसे पहले आप कोई भी अपनी एक मन्नत बोल दीजिए अपने मन में, उसके बाद आपको नंबर चूज़ करना है, या फिर आप वापस से रिमाइंड कर सकते हैं, वापस से एक बार शांत होकर के आप नंबर को चूज़ कर लीजिए। लेकिन सबसे पहले अपनी मन्नत को बोलिए मन में, उसके बाद आप नंबर को चूज़ करिए।
फर्स्ट नंबर जिन्होंने भी चूज़ करा है सबसे पहले उनके लिए देख लेते हैं आखिर Tarot कार्ड क्या कह रहे हैं, यूनिवर्स की तरफ से आपके लिए क्या संकेत है और आखिर क्या कहना चाहते हैं ईश्वर आपसे।
बहुत जल्द आपकी ये मन्नत पूरी होगी, बहुत जल्द, लेकिन थोड़ा सा समय लगेगा। जी हाँ, समय क्यों लग रहा है? ना, ज़्यादा समय नहीं लग रहा है, लेकिन क्यों लग रहा है? क्योंकि आपने जो मन्नत मांगी है उसमें कहीं ना कहीं कुछ लोग आपसे नाराज़ है, कुछ लोग आपसे परेशान है, या यूँ कहें कुछ लोग आपसे जल रहे हैं, जिस वजह से आपकी ये मन्नत पूरी होने में समय लग रहा है। अगर ये लोग आपके फेवर में आ गए, ये लोग आपसे खुश हो गए, आपसे नाराज़ नहीं हुए, तो कहीं ना कहीं ये चीज़ बहुत जल्दी आपको फेस करनी पड़ सकती है कि जो भी आपकी मन्नत है बहुत जल्द पूरी हो जाएगी। बाकी आप रिलैक्स रहें, खुश रहें, क्योंकि जितना ज़्यादा हम टेंशन लेंगे, जितना ज़्यादा हम दुखी होंगे, उतना ज़्यादा हमें प्रॉब्लम फेस करना पड़ेगी। तो हमें सबसे पहले तो खुश रहने की आदत डालनी है, जितना हम खुश रहेंगे उतना जल्दी हम जीवन में आगे बढ़ते हुए दिखाई देंगे। बाकी समय की वैल्यू को समझें, जिस तरह से भी आप समय की वैल्यू समझ रहे हैं समझें, और कीमती समय आपको मिला है, कीमती समय की वैल्यू आप समझें। इस समय का जितना अच्छे से आप यूज़ कर सकते हैं करिए, अच्छे से यूज़ करिए। बाकी हम आपको वो सारी चीज़ बताएंगे जो आप गलत कर रहे हैं कहीं ना कहीं। देखिए, आने वाले समय में बहुत जल्द आपकी जो भी मन्नत आपने मांगी है वो पूरी होने वाली है, लेकिन इस बीच आपको खुश रहने की कोशिश करनी होगी, थोड़ा सा स्ट्रेस लेने से बचना होगा, थोड़ा सा रिलैक्स रहना होगा। बाकी समय की कीमत को आपको समझना होगा, सोचना होगा कि जो समय आपको मिला है उसको किस तरह से आप यूज़ कर सकें, है ना। वैल्यूएबल समय है तो इसका अच्छे से आप यूज़ करें। इसके अलावा और भी कुछ बातें हैं जिनका आपको ध्यान रखना चाहिए। आपने अगर कोई फ़िलहाल कोई मन्नत ऐसी मांगी है जो काफ़ी समय से आपके मन में चल रही है, जो काफ़ी समय से आप सोच रहे हैं लेकिन पूरी नहीं हो पा रही है, जो कि आप सोच रहे हैं कि मेरी फाइनेंशियल कंडीशन काफ़ी हद तक दूर हो जाए, या फिर आप ये भी सोच रहे होंगे कि यार मेरी जॉब कहीं अच्छी जगह लग जाए, मेरे जितने भी सपने हैं वो सारे पूरे हो जाए, तो उसके लिए दोस्तों आपको सोच को चेंज करना होगा। आपकी सोच जो है ना वो कहीं ना कहीं आपकी बर्बादी का कारण बनी हुई है, आपकी गरीबी का कारण बनी हुई है, आपके रास्ते का कांटा बनी हुई है। तो अपनी सोच को आप चेंज करिए, थोड़ा सा पॉजिटिव नेचर का रखिए अपना, थोड़ा सा हर चीज़ में पॉजिटिविटी लाने की कोशिश करिए। देखिए, दूसरों से कंपैरिजन्स करना, उनकी बुराइयां ढूंढना, हर किसी की बुराइयां करना, लोगों से जलना, ये सारी नेगेटिविटी जो आपके पास पास है ये आपको आगे नहीं बढ़ने दे रही। इस वजह से बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आपकी लाइफ में हो रही है, बहुत ज़्यादा टेंशन भी हो रहा है। तो कहीं ना कहीं इन चीज़ों को आपको थोड़ा सा समझने की ज़रूरत है, इन चीज़ों को थोड़ा सा जानने की ज़रूरत है, क्योंकि यही चीज़ें हैं जो आपको लाइफ में आगे लेकर के जाएगी। थोड़ा सा आप पॉजिटिव नेचर रखिए अपना, रिलैक्स रहिए, खुश रहिए। बाकी समय की वैल्यू तो आपको समझ में आ ही जाएगी। समय बहुत अच्छा है, आपके पक्ष में है। अच्छे समय का आप अच्छे से यूज़ करें और रिलैक्स रहकर, खुश रहकर जीवन में हमेशा आगे बढ़ने की कोशिश करें, रिलैक्स रहें। इस बीच काफ़ी अच्छा समय आपका पूरा होने वाला है, काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी आपको मिलने वाली है। ये अपॉर्चुनिटी आपको लाइफ में बहुत जल्दी आगे बढ़ने के लिए प्रोत्साहित करेगी। और हमेशा एक बात ध्यान रखिएगा, जो भी मन्नत आप मांग रहे हैं ना उसको पूरा करने के लिए थोड़ा सा मेहनत भी करनी पड़ेगी। अगर आप सोचें कि हम एग्ज़ाम में यूं ही पास हो जाएंगे, हम पढ़ेंगे नहीं, तो वो संभव नहीं है। पढ़ना तो पड़ेगा, चाहे आप कितनी ही पूजा पाठ कर लें, चाहे आप कितना ही अच्छा कर लें, लेकिन पढ़ना तो पड़ेगा, क्योंकि जब तक आप पढ़ेंगे नहीं तब तक आप पास नहीं होंगे एग्ज़ाम में। इस बात का ध्यान रखिए, ठीक है। बाकी समय फ़िलहाल जो दिख रहा है वो तो फेवर में दिख रहा है। अगर मेहनत भी करोगे तो उसके परिणाम मिलेंगे, कोई मन्नत मांगोगे तो वो भी पूरी होगी। सेकंड नंबर के बारे में हम आपको कहना चाहते हैं कि आखिर क्या लिखा है आपकी किस्मत में और क्या होने वाला है, किस तरह से आपकी मन्नत पूरी होने वाली है। तो जिन्होंने भी सेकंड नंबर चूज़ करा है उनके लिए यही कहना चाहूँगी कि बहुत जल्द वो समय आने वाला है कि आपका सपना पूरा होगा। आपकी मन्नत आपके सपने से रिलेटेड है या आपकी लाइफ का गोल है, आपके लाइफ का टारगेट है, आपके लाइफ का सपना है। तो कहीं ना कहीं सपने को पूरा होता हुआ देखने के लिए आपको अपने जीवन में कुछ ना कुछ लाइफ में चेंजेस करने होंगे, कुछ अच्छा करने की कोशिश करनी होगी। बहुत जल्द आपकी मन्नत पूरी होगी, बस थोड़ी सी बातों का आपको ध्यान रखना होगा, थोड़े से चेंजेस आपको अपने लाइफ में करने होंगे, थोड़ा सा मूड आपको फ्रेश रखना होगा, हर वक्त आपको पॉजिटिव माहौल में रहना होगा। देखिए, जिन लोगों को बच्चों से लगाव होता है, जिन लोगों को बच्चों से प्रेम होता है, जो बच्चों से प्यार करते हैं, वो लोग हमेशा पॉजिटिव होते हैं। अगर आप पहचानना चाहते हैं कौन पॉजिटिव कौन नेगेटिव है, तो जो जिनको एक प्रेम जो रहता है वो अलग ही दिख जाता है ना। एक हमारे प्रति या किसी के भी प्रति जो प्रेम होता है वो अलग ही झलता है। एक दिखावे वाला प्रेम अलग होता है और एक दिल से निकलता है वो प्रेम अलग होता है। तो कहीं ना कहीं इन चीज़ों को आप समझें और हमेशा इस बात का ध्यान रखें कि ईश्वर की आराधना करते रहें, धर्म के रास्ते पर चलते रहें, कंसंट्रेशन हमारा बना रहे, लक्ष्य के प्रति कभी भी हम लक्ष्य से दूर ना भटकें, हमेशा खुश रहें, हमेशा लाइफ में पॉजिटिव नेचर रखें और सभी के लिए अच्छा सोचने की कोशिश करें। जितना ज़्यादा आप अच्छा सोचेंगे, जितना ज़्यादा आप अच्छा करेंगे, उतनी ज़्यादा वैल्यू आपको पता चलेगी लाइफ में, ठीक है, उतना ज़्यादा फ्रीली आप महसूस करेंगे। तो आप कंसंट्रेशन बनाए रखें, बाकी खुश रहें, जो होगा अच्छा ही होगा। जो चीज़ें चल रही हैं लाइफ में वो हमेशा खुश रखने वाली है और खुश रहेंगे आप। तो आप रिलैक्स रहें, फ्रीली रहें माहौल में जितना हो सके, और हमेशा इस बात का ध्यान रखें कि ईश्वर की कृपा आपके ऊपर बनी रहेगी। जो समय आपको मिल रहा है वो समय आप यूज़ करें। आपकी जो भी मन्नत है बहुत जल्द पूरी होगी, जो भी अपॉर्चुनिटी है, जो भी सपने हैं बहुत जल्द आपको मिलने वाले हैं। आपकी लाइफ में आपकी जो फाइनेंशियल कंडीशन है पहले से काफ़ी अच्छी होने वाली है। और फाइनेंशियल कंडीशन के अलावा आपके जीवन में बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिनमें काफ़ी बदलाव आने वाला है, जिनमें काफ़ी चेंजेस आने वाले हैं। तो उन चीज़ों को आप अच्छे से एक्सेप्ट करें। और लाइफ में कुछ ऐसा होने वाला है जो कहीं ना कहीं आपके लिए, आपके परिवार के लिए बहुत ज़रूरी है, तो थोड़ा सा उस पर भी आप ध्यान दें, फोकस बनाए रखें, कंसंट्रेशन बनाए रखें, रिलैक्स रहें। जीवन में कभी टेंशन नहीं लेना है, ठीक है। जो होगा ईश्वर की कृपा से हो जाएगा, बस हमें लोड नहीं लेना, बहुत ज़्यादा पैनिक नहीं होना है, घबराना नहीं है। हमेशा टेंशन लेने की आदत भी आपको परेशानी में डाल सकती है। तो खुश रहने की कोशिश करें ज़्यादा से ज़्यादा, और इतना ध्यान रखें कि जो होता है ईश्वर की कृपा से होता है, तो ईश्वर की कृपा आपको मिल जाएगी। बस आप पॉजिटिव नेचर रखें। पॉजिटिव नेचर होना बहुत ज़रूरी है दोस्तों। जिन लोगों का पॉजिटिव नेचर होता है वो हमेशा ईश्वर के करीब होते हैं और उन्हें भक्ति का हमेशा साथ मिलता है। कभी भी आप देखिएगा, ऐसा नहीं है कि आपकी इच्छा नहीं हो रही है मंदिर जाने की तो आप नहीं जा रहे। ईश्वर चाहते ही नहीं है कि आप मंदिर आओ।
अगर ऐसा हुआ कि आपको मंदिर जाना है लेकिन आपकी इच्छा नहीं हो रही तो आप अवश्य करके जाओ, क्योंकि ईश्वर नहीं चाहते आप उनके करीब आओ। लेकिन अगर आप जाओगे तो हो सकता है आपके अंदर कुछ बदलाव आए, कुछ पॉजिटिविटी आए, जो कि कहीं ना कहीं काफ़ी हद तक दूर होती हुई आपको नेगेटिविटी को दूर करती हुई दिखाई देगी और पॉजिटिव नेचर आपका होगा। आपको रिलैक्स रहना है, खुश रहना है और हमेशा जीवन में आगे बढ़ने पर ध्यान देते रहना है। जैसे कि सबसे पहले आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि आने वाले समय की जो भी बातें लोगों को पता चल। सेकंड नंबर की बात करते हैं, जिन्होंने भी सेकंड नंबर चूज़ करा है उनके लिए देख लेते हैं पितृपक्ष में क्या कहना चाहते हैं। पितरों के माध्यम से आखिर आपको क्या मिलने वाला है और किस तरह की खुशखबरी आपके जीवन में आने वाली, पितृपक्ष में पितरों का आशीर्वाद किस तरह से आपको मिलने वाला है, कैसे मिलता है उनका आशीर्वाद और किस तरह से उनके आशीर्वाद का हमें ध्यान रखना होगा। ठीक है, सबसे पहले तो हम आपको बता दें दोस्तों कि सेकंड नंबर जिन्होंने चूज़ करा आपके ऊपर पितरों की बहुत बड़ी कृपा है और बहुत जल्दी आपके जीवन में खुशियाँ भी आने वाली हैं और बहुत जल्दी आपकी कोई खुशखबरी है जो आपको पितरों के माध्यम से मिलने वाली। देखिए, पितृपक्ष में तर्पण करने के दौरान दिशा का विशेष तौर पर ध्यान रखें। जब भी आप पितरों का तर्पण करें तो आपका मुंह दक्षिण दिशा की ओर होना चाहिए और जल में काले तिल डालकर ही आप जल अर्पित करें।